तो आपके अपने चैनल the exam times आपसे का स्वागत है। दोस्तों rrb JE और Technician दोनों छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों Additional Pannel आप लोगों का जाकर वेटिंग छात्रों का। तो पहले हम यहाँ पर JE वाले छात्रों का देखेंगे, उसके बाद किस किस कैटेगरी से क्लियर किया गया है और इसमें वेटिंग कैंडिडेट कितने हैं ये सब देखेंगे और उसके बाद हम लोग Technician का देखेंगे। तो यहाँ पर हम आज की बात करते हैं तो ये चंडीगढ़ की तरफ से ये पहला पैनल रिलीज किया गया है। Technician और JE काफ़ी लंबे समय के बाद इंतजार के बाद ये पहला पैनल रिलीज कर दिया गया है। और यहाँ पर आपको टोटल 327 कैंडिडेट का इसमें पैनल रिलीज किया गया है, Technician और JE दोनों मिलाकर। और यहाँ पर अगर हम सी वाले कैंडिडेट की बात करते हैं तो 38 कैंडिडेट का Additional Pannel जारी कर दिया गया है। तो हम चलिए इसे देखते हैं, Technician वाले छात्रों का देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि कब कब आपका एग्जाम लिया गया था, C B T 1 2 D V medical, medical वगैरह कब हुआ था ये दिया गया है। उसके बाद आपको यहाँ पर बोला गया है कि रोल नंबर, यहाँ पर बोला गया है the following candidate fit in various category of JE whose roll number are given below. इसमें दिया गया है are provisionally empanel under C N number zero three दो हज़ार अठारह against additional panel. Additional panel के तहत ये जारी किया गया है। Their name along with other detail have been recommended to, जितने डेट का इसमें रोल नंबर दिया गया है उसको रिकमेंड कर दिया गया है general manager northern railway Baroda house यहाँ पर दे दिया गया है। फर्दर प्रोसेस के लिए Appointment Letter से रिलेटेड आगे का प्रोसेस के लिए भेज दिया गया है। आगे बोला गया है कि मेडिकली फिट और रीमेडिकल एग्जामिनेशन ऑन अपील। यहाँ पर आगे देख सकते हैं कि ये आपका एक कैंडिडेट का दिया गया है कि ये मेडिकली फिट के बारे में यहाँ पर दिया गया है। इस तरह से ये कुछ अलग टाइप से इस चंडीगढ़ में निकाला गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये category no. 3 का है। हाँ, यहाँ ये बोला गया है कि आपको मेडिकली रीमेडिकल जब होगा तो आप वहाँ पर अगर फिट पाए जाते हैं तो ठीक है, अगर अनफिट होते हैं तो आप अपील कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग ये बोला गया है। यहाँ पर आते हैं, यहाँ से एक कैंडिडेट को क्लियर किया गया है, जूनियर इंजीनियर का भी हम देख रहे हैं। उसके बाद category no. 2 की बात करते हैं जो कि आपको डिजाइन ड्राइंग एंड एस्टिमेशन, यहाँ से आपका क्लियर किया गया है वेटिंग को 4 कैंडिडेट का। category no. 3 से आपका जो कि पीवे में आते हैं, यहाँ से आपका 8 कैंडिडेट का ये क्लियर कर दिया गया। यहाँ पर category no. 12 से जो कि आपको वर्क्स वाले कैंडिडेट आते हैं, यहाँ से आपका 10 कैंडिडेट का वेटिंग को किया गया है। और यहाँ पर category no. 14 की बात करते हैं जो कि आपका ट्रैक मशीन में है, 2 कैंडिडेट का क्लियर किया गया है। कैटिन से आपका कैरेज एंड वैगन से आपका का यहाँ पर 11 कैंडिडेट का क्लियर किया गया है। category no. 16 से जो कि आपको मैकेनिकल में डिजाइन ड्राइंग एंड एस्टिमेशन से 2 कैंडिडेट का क्लियर किया गया है। category no. 38 मैकेनिकल वर्कशॉप से 1 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर किया गया है।
उसके बाद category no 43 से बात करते हैं तो दो कैंडिडेट को क्लियर किया गया है इलेक्ट्रिकल वाले और यहाँ यहाँ पर जो कि इलेक्ट्रिकल से जनरल सर्विस में दो कैंडिडेट को यहाँ पर वेटिंग क्लियर किया गया है। Category number 53 electrical TRD से आपका पाँच कैंडिडेट का क्लियर किया गया है। वहीं पर category no 63 से चार कैंडिडेट का क्लियर किया गया है, जो कि सिग्नल एसएनटी में सिग्नल वाले स्टूडेंट हैं। category no 64 जो कि टेलीकम्युनिकेशन एसएनटी में आते हैं, एक कैंडिडेट का वेटिंग इसमें क्लियर कर दिया गया है। तो यानी कि यहाँ पर आपका टोटल एट कैंडिडेट का ये वेटिंग को क्लियर दिया गया है चंडीगढ़ के तरफ से। और इसमें आपको क्या बोला गया है, आपका इन्फॉर्मेशन जो इसमें रहेगा वो सेम ही रहेगा। तो एक बार इसमें देख लेते हैं तो Technician वाले छात्रों का भी ये हो जाएगा। यहाँ पर are required to undergo re medical के लिए बोल दिया गया है, एग्जामिनेशन एंड गिव अंडरटेकिंग के लिए बोला गया है। In this regard to zonal railway को देना होगा and at the time of being at the time of being sent for medical examination, जब आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए भेजा जाएगा तब आपको अंडरटेकिंग देना होगा रीमेडिकल के regarding. It may be noted that namely merely empanelling a candidate does not in any way entitle him her any appointment in railway as their empanelment is purely, ये प्रोविजनल है। इसी के बारे में बोला गया है कि आगे जब आपका सारा प्रोसेस सही रहता है, जो भी आपको डीवी रीमेडिकल होगा उसमें सब आप फिट रहते हैं, सारा Appointment Letter जारी किया जाएगा। इसी के रिगार्डिंग बोला गया कि ये प्रोविजनल पैनल है। And subjected to further verification of antecedent by undertaking by the appointment authority. Appointment letter to the candidate will be issued by, आपका जो Appointment Letter होगा वो नॉर्दर्न रेलवे के द्वारा ही आपका इशूड किया जाएगा। While every care has been taken, आपको यहाँ पर दिया गया है। अब चलिए हम यहाँ पर Technician वाले छात्रों का देख लेते हैं। बहुत ही बड़ा पैनल उसका रिलीज किया गया है, जो कि अच्छी खबर है क्योंकि लंबे इंतजार के बाद आया है, तो अच्छी बात है। यहाँ पर आपका जो JE वाले कैंडिडेट की बात करते हैं तो यहाँ पर और भी लगभग जो वेटिंग में कैंडिडेट हैं वो 300 के करीब, 321 में भी के करीब वेटिंग में है, लेकिन यहाँ पर कैंडिडेट का दिया गया है। और यहाँ पर अभी इसमें पता भी नहीं है कि ये आपका आरटीआई में ऐसा किन्हीं स्टूडेंट को पता होगा कि हाँ कितना डिमांड भेजा गया rrb chandigarh से, तो आप कमेंट करिएगा कि इसे आरआरबी से कितना डिमांड भेजा गया है। अगर किन्हीं ने लगाया होगा तो बताइएगा, क्योंकि इसमें वेटिंग और भी छात्र हैं, बहुत सारे छात्र हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पर Technician वाले छात्रों का देखते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले यदि आप द Exam Times को ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर आपको रेलवे के रिगार्डिंग।
कोई भी अपडेट है तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। एवं दोस्तों ये द Exam Times का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर भी आपको कोई भी अपडेट आएगा रेलवे का रिगार्डिंग तो देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको मॉर्निंग में ही एक वीडियो डाला गया है जो कि Appointment Letter के रिगार्डिंग है कि आपका Appointment Letter में क्या क्या चीज़ मेंशन रहता है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स रेडी करना रहता है, तो ये इस वीडियो में बना हुआ है। आप या तो टेलीग्राम चैनल के माध्यम से या फिर आप इसी चैनल पर जाइएगा वीडियो सेक्शन में तो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इसे देख सकते हैं। कंप्लीट आपको डिटेल दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी अपडेट आता है पीडीएफ वगैरह सारा चीज़ आपको अवेलेबल, तो आप यहाँ से जुड़ जाइएगा। यहाँ पर 700 के करीब स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, आप भी इसे जुड़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइएगा तो वहाँ पर आपको इसका लिंक को पिन कर दिया गया है, आप जाकर डायरेक्टली हो सकते हैं। दोस्तों आपका Technician वाले छात्रों का बहुत ही बड़ा पैनल यहाँ पर रिलीज किया गया है, जिस तरह से आपका कलकत्ता की तरफ से रिलीज किया गया था और यहाँ पर आपका रांची की तरफ से रिलीज किया गया है। लगभग उसी अनुसार आप मान सकते हैं कि एक बड़ा पैनल यहाँ पर दो सौ नवासी स्टूडेंट का इसमें पैनल रिलीज किया गया है, क्योंकि इससे पहले इसका कोई भी पैनल नहीं रिलीज किया गया था और रहा था कि कब रिलीज किया जाएगा, कभी का रिलीज किया जा रहा था। तो लंबे समय के बाद इन्होंने अपना पैनल रिलीज कर दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वैसे इसका यहाँ पर ये रेडी हो गया था दो नौ दो हज़ार बाईस को ही, लेकिन ये अपलोड वेबसाइट पे अब किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपका Additional Pannel दिया गया है और ये आपका जिन भी कैंडिडेट का इसमें नेम दे दिया गया है उसका आपका रिकमेंड कर दिया गया है। आगे जो जनरल मैनेजर हैं, general manager northern railway Baroda house new Delhi को आपका आगे Appointment Letter के रिगार्डिंग आपका आगे ऑफरिंग लेटर के रिगार्डिंग आगे प्रोसेस के लिए भेज दिया गया है सारे स्टूडेंट का डिटेल को। आप किस किस कैटेगरी से यहाँ पर क्लियर किया गया है इसे हम देखते हैं और यहाँ से कितना डिमांड गया था इस आरआरबी से Technician वाले छात्रों का और अभी कितना आया है और कितना आना बाकी ये भी हम देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपका category no. 25 से जो कि Technician grade-III का कैरेज एंड वैगन, इससे 56 कैंडिडेट का क्लियर किया गया है, सबसे ज़्यादा इसी से क्लियर किया गया है। इसके बाद यहाँ पर यानी कि 25 से सबसे ज़्यादा कैंडिडेट को क्लियर किया गया है। वहीं पर category no. थ्री, थर्टी से देखते हैं जो कि आपको क्रेन ड्राइवर में आते हैं, इससे 9 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर किया गया है। category no. 33 जो कि आपको डीजल इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में आते हैं, 7 कैंडिडेट का वेटिंग इसमें क्लियर कर दिया गया है। यहीं पर हम category no. 37 की बात करते हैं जो कि आपको डीजल मैकेनिकल वर्कशॉप में आते हैं, 41 कैंडिडेट का इसमें वेटिंग क्लियर कर दिया गया है। और यहाँ पर आपका category no. 44 इससे 4 कैंडिडेट का क्लियर किया गया। category no. 47 जो कि आपको electrical power आते हैं, इससे आपका 11 कैंडिडेट का क्लियर किया गया है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े।
उसे जो भी यहाँ पर आपको भुसावल डिवीज़न से आपका ऑफ़र लेटर जारी किया जा रहा है, ये सूचना है कि स्टूडेंट लोग का भेजा गया है। आपको वीडियो भी बना दिया गया है कि आपका जो ऑफ़र लेटर है, Appointment Letter ही बोल सकते हैं, आपको वहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट्स रेडी करना है। वहाँ पर आपका रीमेडिकल के लिए बुलाया गया है और उसमें आपको सारा डॉक्यूमेंट्स वहाँ जमा करना होगा। तो वहाँ पर छब्बीस नौ दो हज़ार बाईस ये लास्ट गया भुसावल डिवीजन वाले का। ये पैनल जो आपको 12 आठ 2022 को आया था, यानी कि 12 अगस्त 2022 को, और Division allotment 30 august 2022 को हुआ था, तो उन कैंडिडेट का यहाँ पर आया हुआ है। तो जिन भी कैंडिडेट का आया होगा कमेंट करिएगा कि हाँ किनका किनका आया है। और उसमें आपका और भी डिवीज़न का दिया हुआ है, मुंबई का भी दिया हुआ था, तो बारह आठ वाले पैनल में तो उन लोगों का आया है कि नहीं, आप लोग कमेंट करिएगा कि आया बारह आठ का पैनल में और भी डिवीज़न का जो मुंबई वगैरह है उन लोग का आया है कि नहीं, तो आप कमेंट करिएगा। आगे इसमें दिया गया है कि कैटेगरी नंबर आपका 44 से आपका चार कैंडिडेट का लिया गया है इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में। यहीं पर 47 कैटेगरी से इलेक्ट्रिकल पावर में 11 कैंडिडेट को लिया गया है। ट्रेन लाइटिंग जो आता है वो आपका 49 कैटेगरी में आता है, इलेक्ट्रिकल वाले का 23 कैंडिडेट को इसमें लिया गया है। कैटेगरी नंबर 50 से 23 कैंडिडेट को लिया गया जो कि ट्रेन लाइटनिंग में ही आता है, वर्कशॉप में है। और यहाँ पर आपका कैटेगरी नंबर 52 से चार कैंडिडेट का लिया गया है इलेक्ट्रिकल टीआरडी ओएचई से। कैटेगरी नंबर 53 जो कि आपको इलेक्ट्रिकल टीआरडी पीएसआई से छः कैंडिडेट का लिया गया है। कैटेगरी नंबर 57 जो कि आपका Technician ग्रेड ईएमयू में आते हैं, थ्री में आपका दो कैंडिडेट का लिया गया है। कैटेगरी नंबर 59 जो कि फिटर के कैंडिडेट हैं, इसमें दो कैंडिडेट को लिया गया है, फिटर कैटेगरी से हैं। और यहाँ पर आपका कैटेगरी नंबर 66 फिटर में वर्कशॉप में 22 कैंडिडेट को यहाँ पर वेटिंग क्लियर किया गया है। कैटेगरी नंबर 84 जो कि आपको मैकेनिस्ट में आते हैं वर्कशॉप में 15 कैंडिडेट का वेटिंग इसमें क्लियर किया गया है। Category number 126 refrigeration and air conditioning में 17 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर किया गया है। Category number 134 technician grade three signal में आपका 19 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर किया गया है। कैटेगरी नंबर 136 से जो कि टेलीकम्युनिकेशन में आते हैं, 8 कैंडिडेट का इसमें वेटिंग क्लियर किया गया है। Category number 137 tech machine से 20 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर किया गया है। और इसमें जो आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है वो आपका सेम ही रहने वाला जो JE में आपको बताया गया है था कि आपका रीमेडिकल वगैरह होगा, आपको अंडरटेकिंग देना होगा, रीमेडिकल के लिए जाना होगा, वही आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है। तो जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पर आपका Technician और JE जिनका भी हो गया है, कमेंट करिएगा कि इस पैनल में किनका किनका आपका हो गया है। तो सभी को जिनका भी हो गया होगा सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन्स, और जिनका नहीं हुआ है तो उनका जल्द ही पैनल आएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि इनका जो ये टोटल जो आपका ये लिस्ट आया है 289 कैंडिडेट का आया है, और जो डिमांड गया है आरटीआई के अनुसार, कोई इसको 100% सही भी नहीं बोल सकते हैं, लेकिन एक अनुमान के अनुसार बोल सकते हैं, कुछ सोर्स से पता चला है। तो उसमें आपका अभी और भी आपका पौने चार सौ या चार सौ के करीब स्टूडेंट का इसमें आना बाकी है। तो आगे इसका जब भी Division allotment होगा या फिर कोई आगे अपडेट आता है, अभी इसका Division allotment वगैरह होगा, तो वो भी आपको the Exam Times को ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा, ताकि कोई भी अपडेट डाला जाए तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा वीडियो का। तो दोस्तों जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आता है, मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।